उत्राखंड के 2022 के विधानसभा चुनाओं में भाजपा और कॉंग्रेस की वोट बैंक पर सेंध लगाने के लिए आमादमी पार्टी के राश्ट्र संयोजक एवं दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केज जिवाल का एक दिवस्य दौरे पर रविवार को देहरादून वो देखिये उन्होंने कहा कि उत्राखंड में 24 घंटे बिजली देंगे उत्राखंड के किसानों को मुफ्त बिजली दी जाएगी साथि उन्होंने अगली बार आने का वादा भी किया और कहा कि अगली बार हो आमादमी पार्टी के सी-एम फेस की घोशना करने के लिए देहरादून में आयुज़त प्रेस कॉंफरेंस में अर्विंद केश जिवाल ने सभी उत्राखंड वासियों को मेरा नमस्कार कहकर अपनी बात शुरू की उन्होंने कहा कि उत्राखंड आकर अच्छा लग रहा है भगवान ने इस देव भूमी को सब कुछ दिया यहां मेहन अच्छे और इमानदार लोग हैं लेकिन उत्राखंड के नेताओं और पार्टियों ने इसे बर्बात करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है उत्राखंड की जनता के विकास के बारे में कौन सोचेगा क्या इन दोनों पार्टियों में से किसी भी पार्टी को उत्राखंड की जनता की चिंता है उत्राखंड की जंता के बारे में कौन सोचेगा उत्राखंड के विकास के बारे में कौन सोचेगा इन दोनों पार्टियों को कोई परवा नहीं है दोनों पार्टियों केवल सत्ता की लड़ाई लड़ रही है कुर्सी की लड़ाई लड़ रही है आज इतनी महंगाई हो गई है एक आम आदमी को अपना परिवार चलाना मुश्किल होता जा रहा है हर चीज महंगी होती जा रही है जैसा भी करणल साहब ने कहा किसी भी परिवार में चले जाओ सबसे ज़्यादा दुखी कौन है खास कर महिलाएं क्यों आदमी कमाता है कमा के महिने के अंत में अपने घर में अपनी धर्म पत्नी को मा को बेहन को लाके पैसे उसके हाथ में रख देता है फिर पूरा महिने का खर्चा तो बिचारी महिला को चलाना पड़ता है आंदनी बढ़नी रही खर्चे बढ़ते जा रहे हैं महंगाई बढ़ती जा रही है मेरा यह कहना है कि उत्राखंड जो कि बिजली बनाता है जो कि दूसरे राज्यों को बिजली देता है दूसरे राज्यों को बिजली बेचता है उत्राखंड के अपने वासियों को बिजली इतनी महेंगी क्यों मिलती है कि क्या कभी किसी भी सरकार ने उत्राखंड वासियों को फ्र और विस्तार से जानेंगे किस तरीके से दिली सीम अर्विन केश जिवाल ने लोक लुभावन तरीके से वहां की जनता को लुभाने की कोशिश की शैलेंद्र पांडे हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है जी शैलेंद्र बताएं मंत्री अर्विन केश जिरिवाल ने उत्रा खण मिया करके चार घोसना की हैं उन्होंने पहला घोसना यह किया कि लोगों को 300 यूनिट फिरी बिजली दी जाएगी साथ यून्होंने दूसरी घोसना की कि जो पुराने बिजली बिल हैं वो सारे मास किये जाएंगे तिसरी घोसना है कि 24 घंटे बिजली दी जाएगी और एक और बड़ी घोसना है कि कितानों को हमेशा फिरी बिजली दी जाएगी ताथ यून्होंने अभी कहा कि 5 साल तक कोई भी टेक्स उत्रा खंड में नहीं बढ़ाया जाएगा लेकिन देखने वाली बात होगी जब चुनाव आता है तो नेताओं की घोशना होती है अब ये चीज कितनी अमल में आती है ये तो चुनाओं के बाद पता चलेगा कि आमादी पाटी किया सरकार बनती है कि नहीं बनती है और बनती है तो आमादी पाटी अपने वादों पर कितना खरा उतरती है भारती जी शेलेंद्रे यह लेकिन देखने वाली बात होगी क्योंकि जिस तरीके से सीएम अर्विन केजरिवाल दिल्ली में काम कर रहा है उन्होंने निचले तबके के लोगों को काफी राहत देने का काम किया है तो कहीं न कहीं यह बात गौर फर्माने वाली है कि इस तरीके के जो लोक लुभावने वादे कर रहे हैं वो कितने अंद्रोनी रूप से द्रड हैं भारती उन्होंने दिली वाला है मौड़ों ही रखा उन्होंने बताया कि दिली का बजट वह बारागैपिया साथ ही उन्हों ने कमला बहुत बढ़ी भी बोला उन्हे पर उन्होंने कहा उन्हें मुख़मंत्री बदलने जी फुर्शत नहीं है उनके पास खुद ही करते हैं , कहबलू मुखहमंत्र बदल रहे हैं। लेकिन उन्होंने का कि जब आम आदमी की तरकार बनेगी तो यहाँ पर शौरतर्था भी कास होगा और राज बहुत तरकी करेगा। क्रीकिन remote कि झामा ऑकले दोस्चान Movement की तरकार भी के बनेगी की में। अंधे भी कि की तरकार भी कास बार रहे हैं। झाल झाल